हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं India Sweden रिलेशन के बारे में। अभी Recently हमें यहाँ पे एक Industry Transition Dialogue जो है ये हेल्ड होता हुआ दिखाई देता है India Sweden के बीच में, और इसलिए ये टॉपिक भी न्यूज़ में है। आज की वीडियो में हम लोग सारी बातें देखेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड क्या है ये, और हमारी जो रिलेशन है आप कह सकते हैं Sweden के साथ वो कैसे हैं, चाहे वो पॉलिटिकल रिलेशन हो, हमारे मल्टीलेटरल रिलेशन हो, कोई एग्रीमेंट हो रखा है कि नहीं हो रहा, डिफेंस में Sweden हमारे साथ कितना साथ देता है, हमारी अप्रोच क्या है Sweden को लेके, ये सब कुछ मैं अपने आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों काफ़ी अच्छा आर्टिकल है जो कि आपके साथ आज की वीडियो में डिस्कस होगा। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कहीं पर कोई डाउट होता है तो ज़रूर पूछिए मुझसे कमेंट सेक्शन के अंदर, मैं डेफिनेटली आपके सभी डाउट्स को क्लियर करूँगा। चलिए अब आगे और डिस्कस करते हैं India Sweden रिलेशन के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं, इस बार फिर से काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस रही Unacademy की। काफ़ी सारे टॉपर्स हैं जिन्होंने अपनी प्रिपरेशन Unacademy से करी है और अब आप लोग को रिजल्ट सामने दिख गया है। Unacademy ने अनाउंस करा है मेंस का मेंटरशिप प्रोग्राम 2022 वाले बच्चों के लिए, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो खुद जाके यहाँ पे खुद को एनरोल कर सकते हैं। 20% जो प्राइस है दोस्तों वो 8 जून से बढ़ जाएंगे, तो जो बच्चे अभी इंटरेस्टेड हैं वो जाइए कोर्स परचेज कीजिए। Study IAS code use करके आप लोग को 10% का डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। अगर आप लोग 2 साल या फिर उससे ज़्यादा का कोई भी यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप लोग को मिलेगा C S C श्योर। इसकी मदद से आप लोग अपने एग्जाम तक की प्रिपरेशन कर सकते हैं Unacademy के साथ। Study IAS code use करके और सारे बेनिफिट ज़रूर लीजिएगा। 8 जून और 15 जून को नए बैचेस स्टार्ट हैं, सभी अपकमिंग ईयर के लिए इसका बेनिफिट भी आप ले सकते हैं। आप लोग के लिए डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन भी लाया गया है जिससे कि आपको कोई दिक्कत ना देखने को मिले। और दोस्तों 0% की ईएमआई भी अवेलेबल है आप सभी लोगों के लिए, तो इसका बेनिफिट भी आप ले सकते हैं। देखिए Recently क्या हुआ है कि अभी आप कह सकते हैं India और Sweden ने होस्ट करा था Industry Transition Dialogue जो कि हुआ था Stockholm के अंदर। ये दोस्तों आप कह सकते हैं एक जॉइंट initiative है of the leadership for industry transition, lead IT करके है, उसका एक जॉइंट initiative है जो कि हमें देखने को मिलता है। ये एक हाई लेवल dialogue है जिसके अंदर कंट्रीब्यूट होती हैं यूएन कॉन्फ्रेंस की, और साथ साथ जो स्टॉक Stockholm+50 है वो भी इसके अंदर आते हैं। इसका एजेंडा दोस्तों COP27 वो Climate Change वाला है, वैसा ही सेम है। LeadIT के बारे में बात करें, ये एक initiative है जो कि स्पेसिफिक फोकस करता है अबेट सेक्टर्स के अंदर, और जितने यहाँ पे की स्टेक होल्डर्स हैं उनके कि वो लोग यहाँ पे ग्लोबल क्लाइमेट एक्शन को लेके या फिर स्पेसिफिक इंटरवेंशन को लेके क्या स्टैंड लेते हैं। काफ़ी सारी जो कंट्रीज़ हैं, कंपनीज हैं, उन्होंने यहाँ पे खुद को कमिट करा है कि और एक्शन को अचीव करने की बात करी थी पेरिस एग्रीमेंट के अंदर। इसे लॉन्च करा गया था by the government of Sweden और India at UN climate action summit 2019 के अंदर, और इसे यहाँ पे सपोर्ट मिलता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से। LeadIT जो है दोस्तों, इसके मेंबर सब्सक्राइब यहाँ पे नोशन रहता है एनर्जी इंटेंसिव इंडस्ट्री का, और मस्ट यहाँ पे प्रोग्रेस रहती है उनकी ऑन लो कार्बन पाथवेज को लेकर। एम यही है कि कैसे हम लोग अचीव कर सकते हैं net zero carbon emission by 2050 तक। तो ये आप कह सकते हैं इसका एम है LeadIT वाले का, जिसपे जितनी इसकी मेंबर कंट्रीज हैं वो सब काम करती हैं।
मेंबर के बारे में बात करें तो अभी अगर इसके इस टाइम पे बात करें 37 कंट्रीज़ और कंपनीज साथ में मिलकर काम करती हैं और लेटेस्ट मेंबर जो हैं इस initiative के वो आपके जापान और साउथ अफ्रीका देखने को मिलते हैं। अगर हम लोग दोस्तों बात करते हैं कि India और Sweden के जो पॉलिटिकल रिलेशन है तो वो क्या कहते हैं। डिप्लोमेटिक रिलेशन दोस्तों एस्टेब्लिश हुए हमारे 1948 के अंदर और उसके बाद से ये हमें यहाँ पे स्टेडली और ज़्यादा मजबूत होते हुए दिखाई देते हैं। फर्स्ट India नॉर्डिक समिट जो हुआ था, जो कि हमें देखने को मिलता है India, Sweden, Norway, Finland, Iceland, Denmark के बीच में, जो कि हुआ था 2018 के अंदर Sweden के अंदर। और Sweden ने दोस्तों साथ ही पार्टिसिपेट करा था, आप कह सकते हैं फर्स्ट India नॉर्डिक बेल्टिक, जिसके अंदर आपके इस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया भी आते हैं। और ये कॉन्क्लेव जो है दोस्तों इसको को चेयर करा था India ने और ये दोस्तों हुआ था हमें नवंबर 2020 में देखने को मिलता है। सेम दोस्तों ऐसे ही 2022 मई में ही हमें यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर है India के, उन्होंने सीरीज में बायलैटरल मीटिंग करी थी, वो भी counterparts from Denmark, Norway, Sweden, Iceland और फिनलैंड के साथ। तो अभी अगर पॉलिटिकल रिलेशन के बारे में बात करें तो हम लोग एक अच्छी ग्रोथ देखते हैं Sweden के साथ। मल्टीलेटरल एंगेजमेंट के बारे में बात करते हैं तो 1980s में India और Sweden ने साथ में काम करा था ऑन न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट इशू, जो कि हमें यहाँ पे फ्रेमवर्क देखने को मिलता है सिक्स नेशन पीस समिट का। इसके अंदर यहाँ पे आपके अर्जेंटीना, ग्रीस, मैक्सिको, तंजानिया और India Sweden हो गए। तो ये इन छह के बीच में हमें यहाँ पे पीस समिट देखने को भी मिलता है। यूएन असेंबली, जनरल असेंबली था उस टाइम पे दोस्तों, India Sweden प्रेजेंट थे an annual joint statement on humanitarian affairs को लेके। और 2013 के अंदर दोस्तों मैं बता दूं कि स्वीडिश जो प्रेसिडेंसी रही थी उस टाइम पे India ने ज्वाइन करा था आर्टिक काउंसिल को as an observer at the Kiruna ministerial meeting पर। तो ये बातें हैं जो कि हमें यहाँ पे और भी एंगेजमेंट है जो कि हम करते रहते हैं Sweden के साथ। इकोनॉमिक और कमर्शियल रिलेशन के बारे में बात करें तो India जो है आप कह सकते हैं Sweden third largest trade partner है चाइना और जापान के बाद एशिया में। ओके, और जो ट्रेड गुड्स हैं दोस्तों, सर्विस है, वो इंक्रीज हुई है दोस्तों हमारी 3 बिलियन जो कि 2016 में थी, उसके बाद 4.5 बिलियन 2019 में, और ये सारी बातें डॉलर में चल रही हैं। तो आपको ये बातें पता होनी चाहिए कि हम लोग कैसे इकोनॉमिक और कमर्शियल रिलेशन रखते हैं Sweden के साथ। डिफेंस और एरोस्पेस के बारे में बात करते हैं तो Sweden India joint action plan 2018 में है, जो हाईलाइट करता है कि हम लोग स्पेस रिसर्च, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन और एप्लीकेशन पे साथ में मिलकर काम करेंगे। अब दोस्तों वे फॉरवर्ड के बारे में बात करते हैं कि आखिर आगे क्या देखते हैं। As a member of European Union Sweden जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है India की पार्टनरशिप विथ ईयू और ईयू कंट्रीज के लिए। स्ट्रेटेजिक एंगेजमेंट, बायलैटरल ट्रेड और ट्रेड और इन्वेस्टमेंट सिनेरियोज के साथ हमें यहाँ पे अपने शेयर्ड इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी देखने को मिलती है, जिससे कि हम दोनों को ही यहाँ पे आप कह सकते हैं बेनिफिट मिल सके, नहीं केवल भारत को पर उसके साथ साथ Sweden को भी बेनिफिट मिल सके हमारे साथ मिलके। तो ये बातें हैं जो कि हम देखते हैं Sweden के साथ। I hope दोस्तों कि आपको ये पूरी वीडियो जो है समझ में आई होगी। मैंने अपनी तरफ से कोशिश करी है कि आप लोगों को सही तरीके से समझा सकूं और आया भी होगा, नहीं आया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि क्या चीज़ आपको नहीं समझ में आई है, मैं ज़रूर उसको क्लियर करूंगा और आपके सभी डाउट्स को क्लियर करके ही आप कह सकते हैं आपको सेटिस्फेक्शन दूंगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.